अभी रिसेंटली मैंने इस यूट्यूब चैनल पे एक फ्री स्विंग trading का कोर्स लॉन्च किया था एंड सक्सेसफुली हमने उस पूरे कोर्स को एंड भी करा। हमने बहुत मस्त से चीजें समझी, रोड मैप समझा, उसके बाद में स्ट्रेटेजी समझी, किस तरीके से काम करना है, माइंडसेट एंड ऑल। अब उस पूरे कोर्स में एक कमेंट मेरे को रेगुलरली आ रहा था, जो कमेंट था कि ankush भाई स्विंग trading के लिए कैपिटल ज्यादा चाहिए। मैं मानता हूं अगर आप स्विंग trading तभी कर सकते हो जब आपके पास एक नॉर्मल 10 लाख के आसपास का कैपिटल हो, लेकिन ज्यादातर जो लोग होते हैं जो सीख रहे होते हैं मार्केट में, जो शुरुआती फेज में आते हैं, उनके पास इतना पैसा नहीं होता। उनके पास पैसा होता है सिर्फ 1 लाख या फिर मैक्सिमम 2 लाख। तो जिनके पास 1 से 2 लाख रुपए, उनको मैं बोलूं चिल्लाऊं कि भैया स्विंग trading करो, तो वो एक सही चीज सेंस नहीं बनाती है। तो जिनके पास इतना छोटा कैपिटल है, मैं आपको सबसे पहले यही राय यही देता हूं कि हो सके तो अपना कैपिटल बढ़ा के स्विंग trading में शिफ्ट हो जाओ, because swing trading में आपका जो कैपिटल है वो बहुत ज्यादा सेफ रहने की कंडीशन होती है। Because अगर आप 1 से 2 लाख रुपए रखोगे तो आपको F&O करना पड़ेगा, और F&O में प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम स्ट्रेटेजीज में नहीं है, प्रॉब्लम है हमारे माइंडसेट में। Because F&O में आप trading करते हो तो आपके पास टाइम लिमिटेशन बहुत कम होता है, आपका माल जो होता है वो डीके होता है, थीटा डीके होता है। तो उस कारण से स्विंग trading बेस्ट है, बट तभी बेस्ट है जब आपके पास कैपिटल अच्छा हो। नंबर 1 चीज। नंबर सेकंड चीज, जिनके अभी सीख रहे हैं, जिनके पास इतना ही कैपिटल है बट वो यहां से पैसा बनाना चाहते हैं, तो वो लोग स्टार्ट कर सकते हैं F&O stock trading. अब F&O stock trading क्या होता है? आपने कॉल पुट के बारे में तो सुना ही होगा, बट वो आपने सुना होगा निफ्टी एंड बैंक निफ्टी में कि निफ्टी की कॉल ले लो, बैंक निफ्टी की पुट ले लो, ये सब चीजें। अगर आप लोग बिगिनर हो, अपनी जर्नी स्टार्ट करना चाहते हो, देन स्टॉक्स में F&O बेस्ट है, बेस्ट, क्योंकि कम पैसों में आपको बहुत शानदार trading यहाँ पे करने को मिलती है। अब बातें बहुत ज्यादा हो गई, मैं आपके लिए कोर्स लॉन्च कर रहा हूं इस यूट्यूब चैनल पे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर इस वीडियो के नीचे 100 लाइक कंप्लीट हो जाते हैं देन मैं इस कोर्स को स्टार्ट करूंगा, अदरवाइज अगर जब तक इस वीडियो के नीचे 100 लाइक नहीं होंगे मैं इस कोर्स को रिकॉर्ड ही नहीं करने वाला। इस कोर्स में बेसिकली 10 से 12 वीडियोस होने वाली है। क्या क्या पढ़ने वाले हैं देखो, अगर आप F&O के अंदर stock trading करते हो तो तीन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज आपके लिए बन जाती है। अगर आपको वो तीन चीजें सीखने को आ गई तो आप यहां से पैसा बना लोगे। नंबर फर्स्ट चीज होती है stock सिलेक्शन। देखो, अगर आप इंट्राडे लेवल पे stock सिलेक्ट करना सीख गए कि आज हमें किस stock में बाय करना है, कॉल लेना है, पुट लेना है, देन इजीली आप यहां से पैसा बना लोगे। नंबर सेकंड चीज आपकी स्ट्रेटेजी। अब जो ये स्ट्रेटेजी है ना, हमेशा मार्केट में एक स्ट्रेटेजी वर्क नहीं करती, मार्केट में आपके पास 2 से 3 स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। तो मैं अपनी 3 स्ट्रेटेजी आपके साथ शेयर करूंगा। तीनों स्ट्रेटेजी में आपका टेक्निकल फंडामेंटल कवर होगा। तीनों स्ट्रेटेजी आप बोल सकते हो कि एक तरीके से प्राइस एक्शन का ही पार्ट है। ये मैं आपको तीनों अच्छे से समझाऊंगा, कैसे बाय करना है, कैसे स्टॉप लॉस रखना है, कैसे सब चीजें रखनी है। नंबर लास्ट में जो चीजें आती हैं, हमारा मनी and risk management. देखो किसी भी चीज में अगर आपको ये नहीं पता ना कि पैसे को कैसे लगाना होता है तो कुछ भी सीख लो। अगर मैं ये जानता हूं ना कि 10 में से 9 बार हमारी जीत होगी और एक बार हमारी हार होगी, लेकिन मेरा मनी मैनेजमेंट इस तरीके से है कि जब भी मैं पैसा कमाता हूं, मान लो मैंने 1 रुपये लगाया, मेरा 2 हो गया, अगले में मैं 2 लगा रहा हूं, फिर 2 का 4 हो गया तो अगले में मैं 4 लगा रहा हूं, फिर 4 का 8 हो गया तो मैं अगले में 8 लगा रहा हूं। यानी कि अगर मैं अपना 100% कैपिटल किसी भी स्ट्रेटेजी में लगाऊंगा ना, तो एक बार तो वो दिन आएगा कि 10 में से एक बार मैं हारूंगा और उस दिन मैं सारा गेम हार जाऊंगा। तो गेम यहाँ पे मनी मैनेजमेंट और रिस्क मैनेजमेंट का भी बहुत होता है। अगर आप स्ट्रेटेजी के पार्ट के अलावा stock सिलेक्शन और इसके पार्ट के अलावा एक चीज और रखना चाहते हो जो कि जरूरी बहुत है, तो वो है अपना ओआई डिकोडिंग। यस, देखो मैं क्या बोल रहा हूं, जो stock होते हैं ना F&O वाले, वो kind of Nifty and bank Nifty की तरह चलते हैं, यानी कि वहां पे आपको ऑप्शन सेलर का ओआई बहुत ज्यादा दिखेगा। तो इसलिए जो लोग ऑप्शन चैन के बारे में नहीं जानते ना, वो F&O trading नहीं कर पाएंगे। तो हमें चार चीज पे यानी कि फोकस रखना है, मनी मैनेजमेंट, रिस्क मैनेजमेंट जो सबसे लास्ट में करेंगे, stock सिलेक्शन बहुत महत्वपूर्ण पार्ट है, और स्ट्रेटेजीज एंड लास्ट में आता है ओआई डिकोडिंग। तो इतनी चार चीजें अगर आपने सीख ली ना, देन आप एक सक्सेसफुल प्रॉफिटेबल यहां पे कह सकते हैं हम F&O stock trading वाले बन जाओगे, stock ट्रेडर बन जाओगे। अब इस वीडियो में क्या, अभी तक मैंने आपको बता दिया, अनाउंसमेंट कर दी कि अगर आप 100 लाइक कर दोगे तो हम कोर्स को स्टार्ट कर देंगे। मुझे कमेंट आने चाहिए सभी बंदों के कि हाँ भाई प्लीज इस कोर्स को स्टार्ट करो, मैं कोर्स को स्टार्ट कर दूंगा। बट अभी इस वीडियो में ऐसा नहीं है कि हम कुछ सीखेंगे नहीं। तो जितने लोगों ने वीडियो को यहां तक देखा है, प्लीज दिल से धन्यवाद आप लोगों का, लाइक आप लोग जरूर कर देना। अब हम एक चीज सीखने वाले हैं कि what is future option. ठीक है, अब मेरे को पता है आधे से ज्यादा लोगों को पता होगा what is future option, but हमेशा ना बारीकी से चीजें जो सीखी होती हैं वो लॉन्ग टर्म में आपको काम आती है। तो what is future and option, सबसे पहला जो डाउट होता है, मिथ होता है लोगों का कि फ्यूचर एंड ऑप्शन एक ही शब्द है। नहीं, फ्यूचर एंड ऑप्शन दो शब्द है। इसमें जो फ्यूचर है वो अलग है, ऑप्शन है वो अलग है। फ्यूचर क्या होता है वो समझो। फ्यूचर होता है, फॉर एग्जाम्पल मेरे को ऐसा लगता है कि ये जो stock है, अगर एक ये एक्स वाई जेड करके एक stock है, ये stock कुछ दिनों में आगे जाएगा, ठीक है, कुछ दिनों में बढ़ने वाला है, तो मैं एक्स वाई जेड stock का जो फ्यूचर है उसको बाय करूंगा। अगर मेरे को ये लगता है कि ये जो एक्स वाई जेड stock है ये कुछ दिनों में डाउन आने वाला है, तो मैं एक्स वाई जेड का F U T future sell करूंगा। अंडरस्टूड। उसके बाद मान लो अगर मेरे को ऑप्शंस में ट्रेड करनी है, मेरे को ऐसा लग रहा है कि एक stock है एक्स वाई जेड, वो यहां से ऊपर जाएगा, तो मुझे क्या करना पड़ता है, मुझे क्या करना पड़ता है, एक्स वाई जेड का सीई बाय करना पड़ता है। क्या करना पड़ता है, बाय करना पड़ता है। अगर मुझे लगता है कि कुछ दिनों में एक्स वाई जेड जो stock है नीचे आएगा, तो मुझे एक्स वाई जेड stock का पीई यानी पुट बाय करना पड़ता है। समझो यहां पे। अब अगर मैं ऑप्शन बायर हूं तो मैं ये काम करूंगा, अगर मैं ऑप्शन बायर हूं, अगर मैं ऑप्शन सेलर हूं यानी कि मेरा काम ऑप्शन सेलिंग करना है, तो मैं क्या करूंगा, ये तो होता है ऑप्शन बायर के लिए। अगर मैं ऑप्शन सेलर हूं तो मैं यहां पे क्या करूंगा वो चीज समझो। अगर मैं ऑप्शन सेलर हूं तो एक्स वाई जेड मुझे लग रहा है कि यहां से ऊपर जाएगा तो मैं एक्स वाई जेड का जो पुट है उसको सेल कर दूंगा। अगर मुझे लग रहा है कि एक्स वाई जो जेड ये stock है ये यहां से नीचे जाएगा तो मैं एक्स वाई जेड stock का जो कॉल ऑप्शन है उसको सेल कर दूंगा। ये गेम है। अब ये मैं कब करूंगा? अगर मैं ऑप्शन सेलर हूं। ये मैं कब करूंगा? जब मैं ऑप्शन बायर हूं। अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है अगर आपको नहीं पता तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है, डिटेल वीडियो जरूर से जरूर आपके लिए लेके आऊंगा। बट ऑप्शन सेलिंग सेफ होती है बट एक्सपेंसिव होती है। ऑप्शन बाइंग सस्ती होती है, थोड़ी रिस्की होती है, इतना आप समझ लो। ऑप्शन बाइंग में होता क्या है, आपने अगर कोई दस रुपए का प्रीमियम बाय करा है तो वो कल को अगर हजार भी हो गया ना तो आपको प्रॉफिट हो जाएगा। बट अगर आपने कोई मान लो पुट सेल कर रखी है या फिर कोई कॉल सेल कर रखी है तो वो दस रुपए वाली चीज जो आपने सेल करी है ना उसमें मैक्सिमम आपकी वो जीरो ही हो सकती है, यानी कि आपका जो प्रॉफिट है वो बिल्कुल ही लिमिटेड है। जो लॉस है वो अनलिमिटेड है, बिकॉज जो चीज मैंने दस रुपए की सेल कर रखी है कल को अगर वो एक हजार की हो गई तो मेरा तो अनलिमिटेड लॉस है। तो इसलिए ऑप्शन सेलिंग में आपको पास एक प्रॉपर स्टॉप लॉस होना बहुत ही बहुत जरूरी होता है मेरे भाई। अब ये तो हमने समझ लिया ऑप्शंस के बारे में, अब थोड़ी फ्यूचर के ऊपर बातें कर लेते हैं कि फ्यूचर एंड ऑप्शंस में क्या डिफरेंस है। फ्यूचर एंड ऑप्शंस के अंदर जो मेजर डिफरेंस है वो डिफरेंस है कैपिटल का। देखो अगर आप फ्यूचर में काम करते हो तो आपके पास यहां पे जो कैपिटल होना चाहिए लगभग एक से दो लाख रुपए का आपका एक जो फ्यूचर है वो या तो बाय होगा या फिर आपका वो सेल होगा। और अगर आप ऑप्शंस में करते हो तो आप यहां पे पचास हजार रुपए में भी कोई ऑप्शन कोई फ्यूचर को बाय कर सकते हो, सेलिंग नहीं है पॉसिबल। सेलिंग के लिए अगेन आपको एक से दो लाख रुपए लगेंगे। बट अगर आप ऑप्शन बाइंग करते हो तो आपके पचास हजार में हो जाएगा। फ्यूचर में काम करोगे तो आपको लगभग एक से दो लाख रुपए चाहिए। अब एक तरीका है फ्यूचर में काम करने का, अगर आप एक से दो लाख रुपए वाला जो फ्यूचर है उसको अगर आप साठ से सत्तर हजार रुपए में बाइंग करना चाहते हो ना, तो उसके लिए आपको सीखना पड़ेगा फ्यूचर हेजिंग। अब ये फ्यूचर हेजिंग क्या होता है इसके ऊपर मैंने डिटेल्ड वीडियो बना रखा है एंड मैं आपको रिकमेंड करता हूं आप वही वीडियो देखो, बिकॉज कंटेंट को डेली नए नए तरीके से अपलोड करने में कोई समझदारी नहीं है, कुछ नए सिखाने में समझदारी है। तो जितने लोग भी ये चीज सीखना चाहते हैं कि दो लाख रुपए का माल पचास हजार रुपए में कैसे खरीदना है, तो वो मैंने आपको सिखाया इस वाली वीडियो में, फ्यूचर हेजिंग वाली वीडियो में। तो होपफुली आप लोग उस वीडियो को जरूर से जरूर देख के आओ। तो यहां पे हमने क्या जाना, फ्यूचर एंड ऑप्शन अलग क्या होते हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता लगा कि होते क्या हैं। तो फ्यूचर एंड ऑप्शन होते क्या हैं, ये होता है डेरिवेटिव। समझो इस चीज को, देखो डेरिवेटिव एक चीज होती है, इसके अंदर क्या आता है, फ्यूचर भी आता है, इसके अंदर ऑप्शन भी आता है। ऑप्शन के अंदर दो चीजें, बाइंग भी होती है, सेलिंग भी होती है। फ्यूचर में सिर्फ या तो बाय होगा या फिर सेल होगा, क्लियर कट। ये काइंड ऑफ stock trading की तरह होता है। stock trading यानी कि Cash trading. For example एक stock है दो हजार रुपए का, अगर मुझे लग रहा है यहां से ऊपर जाएगा मैं इसको बाय कर दूंगा, अगर मुझे लग रहा है यहां से नीचे जाएगा तो क्या मैं इसको सेल कर सकता हूं? नहीं कर सकता। मैं सेल कर सकता हूं सिर्फ और सिर्फ इंट्राडे में। अगर मुझे लग रहा है कि ये stock मैं आज ही के दिन कट कर दूंगा अपनी ट्रेड, तो मैं इसको इंट्राडे में सेल भी कर सकता हूं और इंट्राडे में मैं इसको बाय भी कर सकता हूं। लेकिन अगर मैं इसको एक दिन से ज्यादा बाय करना चाहता हूं तो मेरे को सिर्फ बाय करना पड़ेगा, एक दिन से ज्यादा मैं किसी भी stock को सेल नहीं कर सकता। ये चीज क्लियर कट रखना। इन्वेस्टमेंट क्या लगेगी अगर मैं बाय कर रहा हूं एक दिन से ज्यादा, तो दो हजार रुपए का जो stock है उसके लिए मेरे को दो हजार रुपए देना पड़ेगा, तभी मेरे पास एक क्वांटिटी आएगी। अगर मैं इंट्राडे में कर रहा हूं तो मेरे को फाइव एक्स का लेवरेज मिल जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मेरे को दो हजार का जो stock है उसको बाय करना है, तो इसको आप फाइव से कर देना है, तो ये कितना आ जाएगा, फाइव फोर जा ट्वेंटी और डबल जीरो लग गए आपके यहाँ पे, यानी कि आपको लगभग यहाँ पे चार सौ रुपए पे करने पड़ेंगे। तो जब आप चार सौ रुपए पे करोगे ना तब जाके आपका वो एक stock बाय हो जाएगा, लेकिन उस stock को आपको इंट्राडे में बेचना ही बेचना पड़ेगा। अब अगर मान लो आप किसी इंट्राडे को stock को इंट्राडे में सेल करना चाहते हो तो आप अगेन सेल कर सकते हो, आपको वहां पे फाइव एक्स का लेवरेज मिल जाएगा। ये तो हो गई कहानी भैया कैश की। अब डेरिवेटिव क्या होते हैं? डेरिवेटिव का अगर आप पूरा मतलब निकालते हो तो वो होता है stock जैसी चीज, यानी कि एक परछाई। अब परछाई अगर आपको शब्द नहीं समझ में आया तो आपको मैं क्लियर समझाता हूं। देखो अब भी एक stock है दो हजार रुपए का, ठीक है, या फिर एक्स वाई जेड मान लेते हैं। ये stock ऊपर जाएगा नीचे जाएगा। अब इस stock की जैसी एक चीज बना दी गई है, एक stock की जैसी चीज बना दी है, इसको हम बोल रहे हैं डेरिवेटिव। अगर stock ऊपर जाएगा तभी ये डेरिवेटिव ऊपर जाएगा, अगर stock नीचे आएगा तभी डेरिवेटिव नीचे आएगा। लेकिन वो असलियत में क्या है, stock है या नहीं है? नहीं, ये stock नहीं है, ये stock का डुप्लीकेट है। लेकिन जो इसकी वैल्यू होगी ना डुप्लीकेट की, वो फ्लक्चुएट कैसे करेगी, जब जैसे stock के कर रही है, यानी कि अगर stock का प्राइस ऊपर जाएगा तो उसके डेरिवेटिव का भी प्राइस ऊपर जाएगा। डेरिवेटिव दो तरीके के होते हैं, अपने फ्यूचर एंड ऑप्शंस। ऑप्शंस में हम कॉल पुट बाय सेल करते हैं और जो फ्यूचर है उसको हम बाय करते हैं। तो डेरिवेटिव बनाए क्यों गए? Because अगर आप डेरिवेटिव में ट्रेड करते हो तो आपकी जो trading है वो बहुत ईजी हो जाती है। सुनो कैसे, उसको सुनाता हूं अगली कहानी में। मान लो एक stock है एक्स वाई जेड नाम का, जो कि है दो हजार रुपए का। आपके पास कैपिटल है सिर्फ पचास हजार रुपए। अब पचास हजार रुपए में अगर मेरे को stock बाय करना है तो मेरे पास कितने आएंगे? मेरे पास आएंगे यहाँ पे तीन जीरो से कट गए पच्चीस, पच्चीस stock मेरे आएंगे, नॉर्मल सी बात है। पच्चीस stock आए, अगर ये दो हजार वाला stock मान लो मेरा इक्कीस सौ का होता है तो मेरा सौ सौ रुपए प्रॉफिट पर stock हो रहा है, तो पच्चीस इंटू सौ ढाई हजार रुपए का प्रॉफिट हो गया, यानी कि मैंने पचास हजार रुपए लगा के ढाई हजार रुपए कमा लिए। अब ये कब कमाए? जब मैंने सिंपली दो हजार रुपए का stock था उसको दो हजार रुपए दिए और मैंने बाय कर लिया, जिसको हम बोलते हैं cash equity trading. Number second चीज समझो, अब आते हैं हम डेरिवेटिव पे। अगर मान लो मेरे को डेरिवेटिव में ऑप्शंस में ट्रेड करना है तो मैं क्या करता, दो हजार रुपए वाले stock की कॉल बाय करता। वो कॉल मेरे को कितने की मिल जाती, लगभग दस रुपए की, ठीक है। अब दस रुपए की बाय करनी थी और इसका एक लोट साइड होता है, डिफरेंस ये और सुन लो, जो हम कैश होता है, कैश वाला जो पार्ट होता है, इसमें हम उतनी ही क्वांटिटी बाय कर सकते हैं जितना हमारा मन करे। एक क्वांटिटी बाय करो, दो क्वांटिटी बाय करो, लेकिन जब आप डेरिवेटिव में ट्रेड करते हो ना, यानी कि फ्यूचर एंड ऑप्शंस में, तो उनकी एक अलग क्वांटिटी होती है जिसको हम बोलते हैं lot size. For example Nifty में अगर आप ट्रेड करना चाहते हो तो निफ्टी का लोट साइज कितना है, 25 का है। तो फॉर एग्जाम्पल आप अपना रिलायंस में ट्रेड करना चाहते हो तो रिलायंस का जो लोट साइज है वो 600 क्वांटिटी का है। तो इनके कुछ खुद की कुछ क्वांटिटी है कि अगर आप हमसे इतना माल उठाओगे तभी हम आपको डेरिवेटिव में ट्रेड करने देंगे। तो वैसे ही एक्स वाई जेड को मान लो हमने जब ऊपर बाय किया था तो पचास हजार में हमारे उतने ही शेयर आ रहे थे, लेकिन फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आपका जो लोट साइज है वो है हजार क्वांटिटी का, ठीक है। अब अगर आपका लोट साइज हजार क्वांटिटी का है तो हजार क्वांटिटी आपकी आ रही है और दस रुपए का आपका ये कॉल है, तो अगर आप दस इंटू हजार करते हो तो दस हजार रुपए का आपका एक लोट आ रहा है। अब आपके पास कैपिटल कितना है, पचास हजार है। पचास हजार अगर आपका कैपिटल है तो आप क्या करोगे, पांच लोट ले लोगे, जो कि आपकी इन्वेस्टमेंट आ गई पचास हजार। अब जब ये stock दो हजार से इक्कीस सौ जाएगा, यानी कि सौ रुपए का आपको प्रॉफिट हो रहा है, तो यहां पे आपका stock तो बढ़ गया, लेकिन डेरिवेटिव क्या है, इसका डेरिवेटिव है ये दो हजार की कॉल जो दस रुपए पे थी, ये इसका डेरिवेटिव है। तो इसका बढ़ेगा क्या, दस रुपए वाली चीज है ये बढ़ के बीस रुपए हो जाएगी। जब ये बीस रुपए होगी एकदम से, तो जो आपने पचास हजार रुपए लगाए थे वो कितने हो जाएंगे, एक लाख रुपए यहाँ पे हो जाएंगे। तो यहाँ पे तो आपने पचास हजार रुपए लगा के कमाए मात्र ढाई हजार रुपए, और यहाँ पे आपने पचास हजार रुपए लगा के कमा लिए लाख रुपए। ये डिफरेंस होता है जब आप डेरिवेटिव में ट्रेड करते हो और कैश में trading करते हो। तो इसलिए डेरिवेटिव बनाया गया है क्योंकि ये बहुत ज्यादा चीप है। अब एक और चीज समझो, चीप के साथ साथ में रिस्की भी है। अगर आपने वहां पे stock बाय किया था दो हजार रुपए का, तो चाहे एक साल दो साल लाइफ टाइम तक जब तक वो stock दो हजार पे था आपको एक रुपए का भी लॉस नहीं हो रहा था। लेकिन जब आप डेरिवेटिव में ट्रेड करते हो तो आपके पास टाइम की लिमिटेशन होती है कि यहाँ पे ये चीज जो है आप इसकी एक्सपायरी होती है। जैसे कि मान लो मैंने ये दो हजार का कॉल लिया था, तो कौन सी एक्सपायरी है, फॉर एग्जाम्पल अभी महीना चल रहा है नवंबर, तो नवंबर मंथ तक ही मैं इसको होल्ड कर सकता हूं, और साथ में जो मेरा दस रुपए वाला जो प्रीमियम है ना, ये धीरे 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 अपनी वैल्यू लूज करता रहेगा अगर वो मेरा stock नहीं बढ़ा। मैंने दो हजार रुपए का कॉल लिया था, यानी कि दो हजार का stock था, अगर वो दो हजार पे ही रहता है या फिर इनफैक्ट नीचे आता है तो ये दस रुपए की वैल्यू है ना, ये घटती रहेगी। अब हमने एक चीज और सीखी थी, दो हजार रुपए वाला stock जब इक्कीस सौ का हो रहा था तो आपको सौ रुपए का प्रॉफिट हो रहा था। अगर वो दो हजार वाली चीज उन्नीस सौ की हो जाती है तो आपको सौ रुपए का लॉस होगा, यानी कि यहां पे आपने पचास हजार रुपए लगाए, वो आपके ढाई हजार रुपए प्रॉफिट दे रहा था, तो वो आपको लॉस भी ढाई हजार रुपए का देगा। बट अगर आपने यहाँ पे ट्रेड लगा रखा है अपना डेरिवेटिव में, आपने ऑप्शंस बाय कर रखे हैं, तो होगा क्या, आपने जो यहाँ पे पैसा लगाया था ना पचास हजार रुपए, और जो आपकी दस रुपए वाली कॉल थी वो बीस की हो गई थी, तो वो कितनी हो जाएगी, घट के एक या दो रुपए की ही बचेगी। तो ये डिफरेंस होता है डेरिवेटिव एंड अपना कैश में। मैंने आपको ऐसा नहीं है सिर्फ पॉजिटिव पॉजिटिव चीज सिखाई है, आपको मैंने नेगेटिव चीज भी बता दी कि ये देखो इनके ड्रॉबैक्स है। तो करने से पहले सीखना बहुत जरूरी है। लेकिन इतना मैं आपको कहता हूं, अगर आप सीख के काम करोगे ना तो आपको प्रॉफिट आपका भाई कराएगा, because हम तीन चीजों पे काम करने वाले हैं, stock सिलेक्शन पे, stock की trading स्ट्रेटेजी पे, जो कि तीन स्ट्रेटेजी होने वाली है जिसके अंदर प्राइस एक्शन भी सीखेंगे, लास्ट में माइंडसेट एंड लास्ट में आता है अपना ओआई डिकोडिंग। ऑप्शन चैन को भी सीखना बहुत ज्यादा जरूरी है मेरे भाई, अगर आप एक full time F&O stock trader बनना चाहते हो तो। और अगेन अगर आप इस पूरे कोर्स को लेना चाहते हो, पूरा स्टार्टिंग करना चाहते हो, देन हंड्रेड लाइक कर दो। देखते हैं कितना जल्दी हंड्रेड लाइक होता है। जैसे ही हंड्रेड लाइक हो जाएगा, मैं आपसे वादा करता हूं लाखों रुपए का जो कोर्स है वो आपको फ्री में सिखाऊंगा इस यूट्यूब चैनल पे। और वो चैनल, वो जो कोर्स है आपसे मिस ना हो, इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। बाकी thank you for watching this video. Hopefully आज की वीडियो में आपको बहुत कुछ सीखने को मिला हो एंड कुछ नया, नया मैंने आपको जरूर से जरूर सिखाया हो। चलिए फिर दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट पावरफुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।